Hello student, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म BscBioWallah में। स्टूडेंट, आज इस लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कशन करने वाले हैं active minerals ion absorption के बारे में। Active minerals ion absorption क्या होता है, आज इस लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कशन करेंगे। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, यानी कि active minerals ion absorption या फिर आप कह सकते हैं अपटेक को स्टार्ट करने से पहले हम थोड़े प्रीवियस क्लास की बातें कर लेते हैं। यानी कि प्रीवियस क्लास में मैंने आपको पैसिव मिनरल्स आयन एब्जॉर्प्शन के बारे में बताया था, या आप कह सकते हैं पैसिव मिनरल्स आयन अपटेक के बारे में मैंने आपको बताया था। ठीक, किस चीज जो आपका पैसिव मिनरल आयन एब्जॉर्प्शन था वो आपका दो मैकेनिज्म में आता है, यानी कि मिनरल्स आयन एब्जॉर्प्शन में आपका दो मैकेनिज्म आता है। पहला आता है पैसिव मिनरल्स आयन एब्जॉर्प्शन, दूसरा है आपका active minerals ion absorption. तो पैसिव मिनरल्स आयन एब्जॉर्प्शन क्या होता है, इसके बारे में प्रीवियस क्लास में मैंने आपको डिटेल से बताया था। आज इस क्लास में आपको जानना है active minerals ion absorption में। तो पैसिव मिनरल्स आयन एब्जॉर्प्शन मैंने ये बताया था, इसमें जो एब्जॉर्प्शन होता है, जो प्लांट वाटर को या फिर मिनरल्स को एब्जॉर्ब करता है, सॉइल से एब्जॉर्ब करता है, वो सिंपली डिफ्यूजन के माध्यम से कर लेता है, उसमें कोई एनर्जी खर्च नहीं होती है। जिसमें मैंने आपको दो थियरी में बताया था, उसको मैंने दो थियरी आपको उसके बारे में बताया था पैसिव मिनरल्स आयन एब्जॉर्प्शन में। पहला था आपका आयन एक्सचेंज थियरी और दूसरा था आपका, आपका दूसरा सेकंड जो थियरी थी वो थी आपकी डोनेन थियरी। ठीक है, और जो आपका आयन एक्सचेंज थियरी था इसमें भी दो थियरी थी, कॉन्टैक्ट एक्सचेंज थियरी और दूसरा था कार्बोनिक एसिड एक्सचेंज थियरी। ठीक, तो आपको मैंने आयन एक्सचेंज थियरी और डोनेन इक्विलिब्रियम थियरी के बारे में बताया था। डोनेन थियरी ने डोनेन इक्विलिब्रियम थियरी के बारे में आपको मैंने प्रीवियस क्लास में बता दिया था। तो आज उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए हम लोग एक टॉपिक पे पहुंच गए हैं जिसका नाम है active minerals ion absorption. अब बात आती है कि active minerals ion absorption क्या होता है, इसी के बारे में आपको बेसिकली इस लेक्चर में जानना है। तो पैसिव मिनरल्स आयन एब्जॉर्प्शन या आप कह सकते हैं कि अपटेक, ठीक, पैसिव मिनरल्स आयन अपटेक या ओवरऑल आप एब्जॉर्प्शन भी कह सकते हैं। ठीक, तो मैंने बताया था कि जो पैसिव मिनरल्स आयन एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है, उसमें क्या होती है, एनर्जी खर्च नहीं होती है। लेकिन जो ये active minerals ion absorption है इसमें एनर्जी खर्च होती है, ठीक है। इसमें क्या होता है, क्या होता है, एनर्जी खर्च होता है, ठीक है, एनर्जी खर्च होता है। और आपको पता है भैया जो एक्टिव मिनरल्स आयन है उसमें एनर्जी खर्च हो रही है, तो वहाँ पे जो एनर्जी खर्च होगी वो किसके रूप में होगी, एटीपी के रूप में एनर्जी खर्च होगी, यानी कि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट यानी कि एटीपी के रूप में एनर्जी खर्च होगी, ठीक है। यहाँ होता क्या है, यहाँ पर कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है, इसीलिए यहाँ पे जो कि एनर्जी का खर्च होता है, ठीक है। क्या होता है यहाँ पे, यहाँ पे जो एब्जॉर्प्शन होती है वो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट एब्जॉर्प्शन होता है due to expenditure of energy. और जो एनर्जी होती है वो किस रूप में खर्च होती है, एटीपी के रूप में। जैसे आप अभी थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाएंगे कि अब सर बोल रहे हैं कि कंसंट्रेशन ग्रेडियंट ऑफ एनर्जी, या फिर आप कह सकते हैं कि कंसंट्रेशन ग्रेडियंट ऑफ एब्जॉर्प्शन। इसका मतलब क्या है, जैसे ये सपोज करिए कि प्लांट है, ठीक, प्लांट में क्या है, सॉइल है, सॉइल में क्या है, वाटर है। कौन सा वाटर है, कैपिलरी वाटर है, ये हमें मैंने आपको पहले भी बता रखा है। अब ये क्या सॉइल है, सॉइल में कौन सा फोर्स लगता है, अब आप कहेंगे सर कि ग्रेविटी फोर्स लगी होती है, गुरुत्वाकर्षण फोर्स बल लगेगा, गुरुत्वाकर्षण बल लगता है, इसके कारण, इसके कारण ठीक कौन सा बल लगता है यहाँ पे, ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है। अब देखिए सॉइल है, सॉइल कौन सा फोर्स लगा है, ग्रेविटेशनल फोर्स। तो ग्रेविटेशनल फोर्स के अगेंस्ट वाटर ऊपर जा रहा है। भाई प्लांट है तो प्लांट वाटर को एब्जॉर्ब करेगा, तो रूट से होते हुए स्टेम, स्टेम से होते हुए लीफ, लीफ की तरफ बढ़ेगा। तो हो क्या रहा है कि नीचे ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, वाटर को तो नीचे ही रह जाना चाहिए, लेकिन क्या हो रहा है, वाटर फिर भी ऊपर जा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ग्रेडियंट, ग्रेडियंट आप अगेंस्ट, ग्रेडियंट के अगेंस्ट, यानी कि इस जो एनर्जी लग रही है, ग्रेविटेशनल फोर्स जो लग रहा है, उसके अगेंस्ट वाटर एब्जॉर्ब हो रहा है, वाटर ऊपर की तरफ मूव कर रहा है। बात समझ में आई? यानी कि हमने ये बताया कि इसमें जो एब्जॉर्प्शन होता है वो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट होता है। क्यों होता है? क्योंकि हम वहाँ पे एनर्जी खर्च कर रहे हैं due to expenditure of energy in the form of ATP. ATP के फॉर्म में हम लोग एनर्जी खर्च कर रहे हैं, यानी कि आप कह सकते हैं कि सर यहाँ पे क्या है, वाटर है, वाटर ऊपर की तरफ जा रहा है क्योंकि यहाँ पे एनर्जी खर्च रही है, लेकिन वाटर को ऊपर नहीं जाना चाहिए क्योंकि ऊपर से नीचे की तरफ ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है, ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है तो वाटर नीचे ही रहना चाहिए, ऊपर क्यों जा रहा है? ऊपर इसलिए जा रहा है क्योंकि यहाँ पे एनर्जी खर्च हो रही है, एनर्जी खर्च करके वाटर ऊपर की तरफ मूव कराया जा रहा है, ठीक है। इसलिए बताया गया कि ये जो कि ग्रेडियंट के अगेंस्ट, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट वाटर का एब्जॉर्प्शन हो रहा है due to expenditure of energy. और एनर्जी किस, किस रूप में खर्च हो रही है, एटीपी के रूप में खर्च हो रही है, ठीक है। और इसी पूरे प्रोसेस को हम लोग कहते हैं active mineral ion absorption, ठीक है। It means absorption of minerals ion, क्या, absorption of minerals ion against, against concentration gradient with expenditure of energy and metabolic activity of metabolic activity are known as, are known as active minerals ion absorption. मैंने क्या बताया, मैंने बताया कि absorption of minerals ion, absorption of minerals ion from the, या आप कह सकते हैं कि against concentration of gradient, against concentration of gradient with expenditure energy metabolic for the metabolic activity is known as concentration, uh, is known as active minerals ion absorption, ठीक है। आगे की तरफ थोड़ी सी और बातों को समझते हैं हम लोग, फिर हम लोग लैंग्वेज के माध्यम से सारी बातों को डिस्कस करेंगे, ठीक है। मैंने बताया कि अब ये बताया कि जो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट वाटर ऊपर जा रहा है, इसमें एनर्जी खर्च हो रही है, एनर्जी खर्च हो रही है तब वाटर ऊपर जा रहा है, तो यानी कि रिक्वायरमेंट हो रही है किसकी, एनर्जी की। अब इस रिक्वायरमेंट हो रही एनर्जी को, इस बात को प्रूफ करने के लिए, सिद्ध करने के लिए क्या किया गया, एक्सपेरिमेंट किया गया, ठीक है। यानी कि बताया कि भैया एनर्जी खर्च हो रही है तब वाटर ऊपर की तरफ जा रही है। इस बात को सिद्ध करने के लिए, इस बात को प्रूफ करने के लिए कि एनर्जी रिक्वायरमेंट होती है किसके लिए, एब्जॉर्प्शन के लिए, इस बात को सिद्ध करने के लिए क्या किया गया, एक्सपेरिमेंट किया गया। कुछ वैज्ञानिकों ने क्या किया, एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने क्या किया, उन्होंने बताया कि मान लीजिए कि ये रूट है, ठीक है, ये रूट है, और रूट आपको पता है जो रूट होती है वो कहाँ पे होती है, सॉइल में होती है। और सॉइल में होती है, सॉइल में क्या है, ऑक्सीजन है, ओ टू है, ठीक है। अगर ओ टू है मान लीजिए, ठीक, इससे क्या है, वो टू है। फिर से समझिए, कुछ वैज्ञानिकों ने ये शोध करके बताया कि जो एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है, जो एब्जॉर्प्शन हो रहा है उसको उन्होंने सिद्ध करके बताया कि इसमें एनर्जी की खर्च होती है। अब एनर्जी कहाँ से आती है उसके बारे में उन्होंने उस चीज़ को प्रूफ करके बताया, प्रैक्टिकली प्रूफ करके बताया था उन्होंने। उन्होंने बताया कि जो वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है वो कौन करता है, रूट करता है, और रूट कहाँ होता है, सॉइल में होता है, ठीक है। अब सॉइल में क्या है, ओ टू है, ऑक्सीजन है, ठीक है।
ठीक है, अगर मान लीजिए कि यहाँ पे ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ा दिया जाए, और आपको पता है कि रूट भी क्या करता है, रिस्पिरेशन करता है, ठीक है, रिस्पिरेशन रूट भी करता है, प्लांट का हर एक पार्ट रिस्पिरेशन करता है, शोषण करता है, ठीक है। अब वो करेगा क्या कि यहाँ पे ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन क्या करेगा, रूट लेगा, यानी कि कब लेगा, प्रोसेस ऑफ रिस्पिरेशन, ठीक है। तो क्या करेगा, ऑक्सीजन है, अब यहाँ पे अगर ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ा दिए जाए तो आप देखेंगे कि रूट जो रेट ऑफ मिनरल्स एब्जॉर्प्शन होगा वो भी बढ़ जाएगा। इसका मतलब O2 की मात्रा बढ़ रही है तो रिस्पायरेशन बढ़ रहा है, अगर रिस्पायरेशन बढ़ रहा है तो क्या हो रहा है, एब्जॉर्प्शन भी बढ़ रहा है। अगर रिस्पायरेशन होगा तो एनर्जी बढ़ेगी, एनर्जी बढ़ेगी तो रिस्पायरेशन भी क्या होगा, सॉरी जो कि जो वाटर का ट्रांसपीरेशन हो, जो वाटर का ट्रांसपीरेशन होगा, एब्जॉर्प्शन होगा, मान लीजिए वाटर का जो एब्जॉर्प्शन होगा वो भी ज़्यादा होगा। मेरी बात को फिर से समझने का प्रयास करिएगा। जैसे मैंने बताया कि ये रूट है, रूट में क्या है, रूट में सॉइल में रूट है और सॉइल में क्या है, ऑक्सीजन है, ठीक। और रूट क्या करता है, रिस्पायरेशन करता है, रिस्पायरेशन कर रहा है यानी कि वो O2 को लेगा। अब ये ऑक्सीजन को लेगा, ठीक है, रिस्पायरेशन के थ्रू, तो रिस्पायरेशन जब करेगा तो क्या होगा, एनर्जी बनेगी, ठीक है। प्लांट अगर रिस्पायरेशन करा तो एनर्जी का फॉर्मेशन होगा। अब वो एनर्जी क्या करेगा, उस एनर्जी के द्वारा वाटर को एब्जॉर्ब करेगा, यानी कि एनर्जी रिस्पायरेशन से मिल रही है और उस एनर्जी ज़्यादा रिस्पायरेशन से जब एनर्जी मिल रही है, जब रिस्पायरेशन से एनर्जी मिल रही है, अब वो एनर्जी क्या करेगा, एनर्जी खर्च कर देगा किसमें, वाटर एब्जॉर्प्शन में। जब वाटर एब्जॉर्प्शन में एनर्जी खर्च करेगा तो वाटर ज़्यादा मात्रा में होगा। अगर ज़्यादा मात्रा में वाटर एब्जॉर्ब हो रहा है तो इसका मतलब उसको ज़्यादा मात्रा में ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी। जब ज़्यादा मात्रा में ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी तो ज़्यादा मात्रा में एनर्जी भी खर्च होगी, तो ज़्यादा मात्रा में एनर्जी खर्च होगी तो ज़्यादा मात्रा में एब्जॉर्प्शन भी होगा, ठीक है। यह प्रैक्टिकली देखा गया था इस सारी बातों को, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, मैंने यही बताया कि जैसे प्लांट है, प्लांट अगर O2 को ले रहा है, ऑक्सीजन को ले रहा है, तो उससे क्या होगी, एनर्जी बनेगा। अब अगर एनर्जी बन रही है तो इसका मतलब क्या होगा, अब जब एनर्जी बढ़ रही है तो वाटर का एब्जॉर्प्शन भी ज़्यादा होगा, ठीक है। ऑक्सीजन ले रहा है तो एनर्जी बढ़ रही है, एनर्जी बढ़ रही है तो वाटर का एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा, और वाटर का एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा तो जाहिर सी बात है ऑक्सीजन उसको और चाहिए। भाई जितना वाटर एब्जॉर्ब करेगा उतना इसको ऑक्सीजन चाहिए। तो इस बात से यह प्रमाण हो गया कि वाटर का एब्जॉर्प्शन के लिए, मिनरल्स के एब्जॉर्प्शन के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। ये इन्होंने प्रैक्टिकली देखा था। और दूसरे कुछ वैज्ञानिकों ने क्या बताया, कुछ वैज्ञानिकों ने बताया कि, कि जो सॉइल होते हैं वो रूट में होते हैं, ये तो पता ही है। इसमें क्या होता है, केसीएन होता है, यानी कि आप कह सकते हैं केसीएन का मतलब पोटेशियम साइनाइड, केसीएन जिसको बोलते हैं वो पोटेशियम साइनाइड होता है। ठीक, क्या होता है, पोटेशियम साइनाइड होता है। और क्या होता है उस पर, पोटेशियम साइनाइड के साथ साथ क्या होता है, एसिड होता है। मेरे कहने का मतलब कुछ साइंटिस्टों ने यह भी बताया कि जो रूट होता है, रूट में सॉइल होती है और उस सॉइल में क्या होता है, केसीएन यानी कि पोटेशियम साइनाइड होता है, केसीएन, और क्या होता है, एजाइड होता है। ये क्या होता है, सॉइल में होता है, सॉइल में मिला होता है। लेकिन जो ये केसीएन होता है, पोटेशियम साइनाइड, इसकी जो नेचर होता है, केसीएन का जो नेचर होता है और एजाइड का जो नेचर होता है, ये रिस्पायरेशन इनहिबिटर होते हैं। ये रिस्पायरेशन को इनहिबिट करने वाले होते हैं, रिस्पायरेशन को रोकने वाले होते हैं। अब जब ये रिस्पायरेशन को रोकेगा, ठीक है, कहने का मतलब वाटर भी रुक, वाटर का एब्जॉर्प्शन भी कम होगा। और जब वाटर का एब्जॉर्प्शन कम होगा तो एनर्जी का प्रोडक्शन भी कम होगा। अगर एनर्जी का प्रोडक्शन कम होगा तो भाई सी जाहिर सी बात है एनर्जी चाहिए एब्जॉर्प्शन के लिए। जब एनर्जी चाहिए एब्जॉर्प्शन के लिए तो वाटर जो एब्जॉर्ब हो रहा है वो भी कम हो जाएगा। ठीक, तो मैंने क्या बताया, कुछ साइंटिस्टों ने ये बताया कि सॉइल में क्या होता है, केसीएन होता है, पोटेशियम साइनाइड होता है और एजाइड होता है। जो एजाइड होते हैं ये रिस्पिरेशन को रोकते हैं, ये रिस्पायरेशन होने नहीं देते। अब भैया रिस्पायरेशन नहीं होगा तो एनर्जी का प्रोडक्शन कहाँ होगा? जब एनर्जी बनेगी नहीं तो वाटर एब्जॉर्ब नहीं होगा, और जब एब्जॉर्ब नहीं होगा तो एनर्जी खर्च नहीं होगी। तो कहने का मतलब अगर इस एजाइड मिला हुआ है तो क्या होगा, इनहिबिट हो जाएगा रिस्पायरेशन। अगर इनहिबिट हो रहा है रिस्पायरेशन तो एब्जॉर्प्शन नहीं होगा, क्योंकि उसको एनर्जी नहीं मिल रहा है। अगर एनर्जी मिलेगा तो वाटर का एब्जॉर्प्शन होगा। तो इसी को कहते हैं हम लोग एक्टिव मिनरल्स आयन, यानी कि वाटर का एब्जॉर्ब हो रहा है, वाटर का एब्जॉर्ब हो रहा है किसके द्वारा, एनर्जी के द्वारा। एनर्जी खर्च हो रही है तब वाटर एब्जॉर्ब हो रहा है, उसको हम लोग कहते हैं एक्टिव मिनरल्स आयन एब्जॉर्प्शन। दूसरा होता है पैसिव। पैसिव में क्या होता था मैंने आपसे कि इसमें सिंपली डिफ्यूजन के माध्यम से वाटर क्या होता है, वाटर एब्जॉर्ब हो जाता है, मिनरल्स एब्जॉर्ब हो जाते हैं। ठीक, तो इसी को कहते हैं हम लोग एक्टिव मिनरल्स आयन एब्जॉर्प्शन। तो आइए कुछ बातों को हम लोग लैंग्वेज के माध्यम से समझ लेते हैं। तो वही लिखा है absorption of minerals ion from the surface of root, root surface against concentration gradient with expenditure of metabolic energy is known as active minerals ion absorption. Therefore, sorry, these, uh, there are direct relation between minerals ion absorption and energy different physiological observe direct relation between ion absorption and energy which are given as below. यानी कि बताया गया है कि इसका मतलब ये है कि कुछ साइंटिस्टों ने डायरेक्टली बताया कि जो एब्जॉर्प्शन होता है मिनरल्स का उसका डायरेक्ट रिलेशन होता है किसके साथ, एनर्जी के साथ। अगर एनर्जी मिलेगी तो वाटर का एब्जॉर्प्शन होगा, अगर नहीं मिलेगी तो एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो इस बात को प्रूव करने के लिए कुछ साइंटिस्टों ने इस बात को प्रूव किया, जैसे स्टेवार्ड और हॉपकिंस ने इस चीज़ को प्रूव करके बताया। उन्होंने प्रूफ क्या किया था, उन्होंने ये बताया कि जो वाटर का एब्जॉर्प्शन होगा, वाटर का एब्जॉर्प्शन होगा तो यहाँ पे क्या होगा, एनर्जी खर्च होगी, एनर्जी खर्च होगी तो क्या होगा, रिस्पायरेशन होगा, रिस्पायरेशन होगा तो एनर्जी बनेगी, एनर्जी बन अगर जो एनर्जी बनेगी वो खर्च होगा किसमें, एनर्जी खर्च होगा आपके एब्जॉर्प्शन में। ठीक है, स्टेवार्ड ने ये बताया कि जब वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है उसमें क्या होती है, एनर्जी खर्च होती है। वो एनर्जी किस रूप में खर्च होगी, एटीपी रूप में। और एनर्जी आएगी कहाँ, वो आएगी एनर्जी रिस्पायरेशन के द्वारा। रिस्पायरेशन करेगा प्लांट, ऑक्सीजन लेगा, ऑक्सीजन के द्वारा क्या होगा, एनर्जी बनेगी, और वो एनर्जी यूज होगी वाटर या फिर मिनरल्स एब्जॉर्प्शन में। तो वही लिखा गया, absorb that when rate of respiration increases in presence of much O2 then rate of minerals absorption also increases। यानी कि ये बताया गया, स्टेवार्ड ने बताया कि जब एब्जॉर्प्शन होगा किसका, रिस्पायरेशन, जब एब्जॉर्प्शन होगा किसका, O2 का, सॉरी, जब एब्जॉर्प्शन होगा किसका, आयंस का, मिनरल्स का, तो क्या होगा, जो रिस्पायरेशन है वो इंक्रीज करेगा। जब इंक्रीज, इंक्रीज करेगा किसके प्रेजेंस पे, O2 के प्रेजेंस पे, ऑक्सीजन के प्रेजेंस पे, जब रिस्पायरेशन ज़्यादा होगा, क्योंकि जब आप, जब प्लांट रिस्पायरेशन करेगा तो वहाँ पे उसको O2 की जरूरत पड़ेगी, ऑक्सीजन लेगा, तो ऑक्सीजन लेगा तो ऑक्सीजन क्या होगा, बढ़ेगा। जब वो ऑक्सीजन ज़्यादा मात्रा में लेगा तो एनर्जी बनेगा, और जो एनर्जी बनेगा उसको वो इस, अ, क्या करेंगे, एब्जॉर्प्शन में वो एनर्जी खर्च होगी। ठीक है, ये स्टेवार्ड और हॉपकिंस ने बताया। दूसरा है Robertson and Turner. Robertson Turner ने ये बताया, उन्होंने ये ऑब्जर्व किया और ये उन्होंने देखा, ये बताया कि अगर मिट्टी में, सॉइल में केसीएल यानी कि पोटेशियम साइनाइड या एजाइड मिला है तो वो रिस्पायरेशन को इनहिबिट करेगा, रिस्पायरेशन होने नहीं देगा। अगर रिस्पायरेशन नहीं होगा तो क्या होगा, एनर्जी प्रोडक्शन कम होगा। अगर एनर्जी का प्रोडक्शन नहीं होगा तो क्या करेगा, वाटर का एब्जॉर्प्शन भी कम होगा। ठीक है, तो ये इन्होंने रॉबर्टसन और टर्नर ने ये चीज़ें बताई थी। अब आगे आता है mechanism of active minerals ion absorption या uptake. Mechanism of minerals ion absorption या आप कह सकते हैं अपटेक, यानी कि किस प्रकार से वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है, इस बात को उन्होंने मैकेनिज्म के माध्यम से बताया था।
कुछ साइंटिस्टों ने इसको बताया, ठीक है। इसको समझाने के लिए उन्होंने दो थियरी दी थी। पहला था आपका आयन कैरियर थियरी, दूसरा है साइटोक्रोम पंप थियरी, ठीक है। पहला कौन सा है? आयन कैरियर थियरी, दूसरा है आपका साइटोक्रोम पंप थियरी, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं आयन कैरियर थियरी की तरफ, दूसरा हम समझेंगे साइटोक्रोम पंप थियरी, ठीक है। जो ये ion, ion carrier pump theory है, सॉरी आयन कैरियर थियरी है, इस थियरी को सबसे पहले होनर्ट ने दिया था। किसने दिया था? होनर्ट ने प्रपोज किया था, होनर्ट ने दिया था। इन्होंने बताया कि, कि जो रूट होता है, जो प्लांट का रूट होता है, रूट का जो सरफेस होता है उस पर स्पेसिफिक टाइप के कैरियर प्रोटीन पाए जाते हैं, ठीक है। कैरियर प्रोटीन के मॉलिक्यूल होते हैं जो स्पेसिफिक टाइप के आयन को एब्जॉर्ब करते हैं, कुछ कैटायन को एब्जॉर्ब करते हैं, कुछ एनायन को एब्जॉर्ब करते हैं। हॉर्नट ने यही बताया कि जो रूट होता है इसमें स्पेसिफिक टाइप के, इसके सरफेस पे स्पेसिफिक टाइप के क्या होते हैं, स्पेसिफिक टाइप के कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल होते हैं, कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल होते हैं जो स्पेसिफिक इन नेचर के होते हैं। कुछ कटायन को एब्जॉर्ब करते हैं, कुछ एनायन को एब्जॉर्ब करते हैं। इस बात को हॉर्नट ने प्रैक्टिकली बताया था, कुछ ग्राफ के माध्यम से, कुछ फिगर के माध्यम से उन्होंने उसको बताया था, ठीक है। तो पहले इतने बात को हम लोग लैंग्वेज के माध्यम से समझ लेते हैं, फिर हम लोग फिगर की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। तो this theory was proposed by Hohenert. According to this theory such as anion, anion and cation are observed across the membrane by carrier protein molecule is presented as below. यानी कि उन्होंने ये बताया कि जो वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है, सॉरी जो आयन का एब्जॉर्प्शन होता है वो कैसे होता है, वो कैरियर प्रोटीन आयन के रूप में होता है, ठीक। उस चीज़ को उन्होंने एक प्रैक्टिकली फिगर के माध्यम से बताया था। तो आप देख रहे हैं कि ये फिगर है और इस फिगर में यहाँ पे रूट को दिखाया गया है, आउटर सरफेस है, ये मान लीजिए कि रूट का आउटर सरफेस है, जैसे ये रूट है और रूट की ये आउटर सरफेस है और इस आउटर सरफेस को इस तरीके से दिखाया गया है, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये क्या है, रूट है, रूट का ये क्या है, ये रूट का आउटर सरफेस होगा, बाहर का होगा, ये बाहर का होगा, रूट के बाहर का सरफेस, और ये रूट का अंदर सरफेस, ठीक है। तो रूट के आउटर सरफेस पर क्या होते हैं, रूट के आउटर सरफेस यानी कि रूट के बाहर, तो रूट के बाहर क्या होगा, सॉइल ही होगा, ठीक है। रूट के बाहर क्या होगा, सॉइल होगा। और सॉइल में क्या है, आयंस है, कुछ पॉजिटिव आयन है यानी कि कुछ कट आयन है, कुछ एनायन है, कुछ पे पॉजिटिव चार्ज है और कुछ पे नेगेटिव चार्ज है।
और जो उसका रूट का जो इनर सरफेस है, रूट के अंदर क्या है, कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है। जो ये कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल्स है ये स्पेसिफिक इन नेचर का है। स्पेसिफिक इन नेचर का मतलब कुछ आयन है ऐसे कि जो पॉजिटिव को ऑब्जर्व करेगा, कुछ है कि जो निगेटिव की ऑब्जर्व करेगा। स्पेसिफिक का मतलब ये होता है कि कोई स्पेसिफिक टाइप का कार्य करे, ठीक है। यानी कि ये कुछ होते हैं कि पॉजिटिव को ऑब्जर्व करते हैं, पॉजिटिव आयन को, कुछ होते हैं कि क्या होते हैं, निगेटिव को एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल होते हैं जिसमें से कुछ निगेटिव को ऑब्जर्व करता है, कुछ पॉजिटिव को। तो यहाँ पे दो को दिखाया गया, एक दो कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल को दिखाया गया है, दो कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल को दिखाया गया है जो स्पेसिफिक इन नेचर का है, यानी कि ये पॉजिटिव को कुछ एब्जॉर्ब करेगा, कुछ है कि निगेटिव को एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है। अब आपको पता है कि ये क्या है, रूट का आउटर सरफेस है, यानी कि ये बाहर का सरफेस है, और बाहर क्या है, सॉइल है। सॉइल में क्या है, आयंस है, आयंस इन सॉइल। सॉइल में क्या है, बहुत सारे आयंस हैं, और जो आयंस है आपको पता है कुछ पॉजिटिव आयंस है, अब कुछ क्या है, निगेटिव आयंस है। अब होगा क्या, रूट के अंदर क्या है, कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल है, और मैंने बताया कि जो कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल होते हैं वो स्पेसिफिक इन नेचर का होता है। क्या करेगा ये प्रोटीन को कुछ पॉजिटिव, सॉरी कुछ पॉजिटिव को और कुछ निगेटिव को एब्जॉर्ब, यानी कि कुछ कट आयन को और कुछ अनायन को एब्जॉर्ब करने का काम करता है। सपोज करिए कि सॉइल में क्या है, सोडियम आयन है, ठीक है, जिससे पॉजिटिव चार्ज है, यानी कि ये क्या है, कटायन है। तो कटायन है तो ये क्या करेगा, ये जो स्पेसिफिक का कैरियर प्रोटीन है, मान लीजिए ये एनायन को एब्जॉर्ब कर लिया, यानी कि ये पॉजिटिव चार्ज को एब्जॉर्ब कर लिया, ठीक है, यानी कि सोडियम है, मान लीजिए कि मैग्नीशियम है तो मैग्नीशियम को एब्जॉर्ब करेगा, पोटेशियम है तो पोटेशियम को एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है। अब वही मान लीजिए कि इसमें क्या है, नेगेटिव चार्ज वाला है। नेगेटिव चार्ज में कौन हो सकता है कि मान लीजिए क्लोरीन है, क्लोराइड जिसको बोल सकते हैं। जो नेगेटिव स्पेसिफिक टाइप का कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल होगा वो नेगेटिव को क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। अब ये क्या करेगा, ये कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल है और ये क्या है, सॉइल में पड़ा हुआ आयंस है। मान लीजिए कि ये पॉजिटिव वाला एब्जॉर्ब कर रहा है, ये नेगेटिव वाला। अब ये पॉजिटिव को एब्जॉर्ब कर लिया और ये नेगेटिव को एब्जॉर्ब कर लिया। अब ये इसके अंदर पॉजिटिव वाला चला गया और इसमें नेगेटिव वाला चला गया। तो हुआ क्या, ये कैरियर प्रोटीन था और कैरियर प्रोटीन का मॉलिक्यूल था। अब ये क्या हुआ, कैरियर आयन कॉम्प्लेक्स बन जाएगा, ठीक है। ये क्या था, कैरियर प्रोटीन का मॉलिक्यूल था और ये आयन था। अब ये कैरियर, ये आयन का कॉम्प्लेक्स बन जाएगा, यानी कि ये कैरियर प्रोटीन था और उसके साथ ये आयन जुड़ गया, तो बन गया क्या, कैरियर आयन कॉम्प्लेक्स बन गया।
जब कैरियर आयन कॉम्प्लेक्स बन जाए, ठीक, अगर एक बार कैरियर आयन प्रोटीन मॉलिक्यूल बन गया वो दोबारा वहाँ पे नहीं जाएगा। मान लीजिए कैरियर प्रोटीन का कॉम्प्लेक्स बन गया, अब ये नहीं हो सकता कि ये फिर से आउटर सरफेस की तरफ रूट के बाहर चला जाए, तो होगा क्या, उसके बाद क्या होगा, इसका जो कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल होगा ये मूव कर जाएगा इनर साइड की तरफ। ये अपने प्लांट की ये इनर सरफेस है रूट का, तो ये ऊपर की तरफ मूव कर जाएगा और उसमें इस आयन को रिलीज कर देगा, उस आयन को वहाँ पे रिलीज कर देगा और फिर से ये अपने फिर ओरिजिनल पोजीशन में आ जाएगा, ठीक है। तो फिर क्या करेगा, फिर आयन को एब्जॉर्ब करेगा और ये सिलसिला हमेशा चलता रहेगा, ठीक है। तो ये होता है आपका कैरियर आयन थियरी, ठीक है। तो इस बात को इन्होंने इस प्रकार से उन्होंने बताया, ठीक है। और ये बात, इस बात को सिद्ध करने के लिए उन्होंने प्रमाण भी दिया, ठीक है। उन्होंने प्रमाण भी दिया कि ये बात सत्य होती है कि जो प्लांट होते हैं उसमें स्पेसिफिक टाइप के कैरियर प्रोटीन होते हैं जो क्या करते हैं, एब्जॉर्प्शन करते हैं मॉलिक्यूल का, सॉरी किसका, आयंस का एब्जॉर्प्शन करते हैं, ठीक है। और जो ये उन्होंने ये भी बताया कि जो ये कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल होते हैं वो स्पेसिफिक इन नेचर के होते हैं, स्पेसिफिक इन नंबर के होते हैं, ठीक है। इसका मतलब स्पेसिफिक इन नेचर और स्पेसिफिक इन नंबर का मतलब, यानी कि इसका मतलब ये है अगर आयन बढ़ रहा है, ठीक है, मान लीजिए उन्होंने ये बताया कि ये स्पेसिफिक इन नेचर का होगा और स्पेसिफिक इन नंबर होगा। स्पेसिफिक इन नेचर का मतलब समझ में आया कि कुछ पॉजिटिव को एब्जॉर्ब करेगा, कुछ निगेटिव को एब्जॉर्ब करेगा, ये बात समझ में आई। उसके बाद फिर हमने बोला कि स्पेसिफिक इन नंबर होगा। स्पेसिफिक इन नंबर का मतलब, कहने का मतलब ये है, ये जो रूट में कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल होती है इसकी संख्या क्या होती है, निश्चित होती है, ठीक है। तो हुआ क्या, मान लीजिए कि आउटर सरफेस में बहुत सारे प्लस पॉजिटिव, बहुत सारे निगेटिव, जो है कि ये आउटर सरफेस है, इसके बाहर बहुत सारे पॉजिटिव और बहुत सारे निगेटिव क्या है, आयंस हैं। लेकिन ये प्लांट का इनर सरफेस है जहाँ पे कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल होगा, यहाँ पे शायद जितने भी एक से ज़्यादा संख्या में, बहुत सारी संख्या में जो कि आयंस पड़े हुए हैं, लेकिन ये जो कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल होगा वो स्पेसिफिक इन नंबर में एब्जॉर्प्शन करेगा, उतने ही लोगों को एब्जॉर्ब करेगा जितना इसके पास है। इसका ये मतलब ये नहीं अगर यहाँ पे बहुत सारे आयन है तो इस सारे आयन को एब्जॉर्ब करेगा, नहीं, ये उतने ही आयन को एब्जॉर्ब करेगा जितना इसके पास कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल होगा, ठीक है। ये उतने को ही एब्जॉर्ब करेगा जितना इसके पास कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल होगा, ठीक है।
तो, तो इसका मतलब अगर यहाँ पे पॉजिटिव आयन बढ़ रहा है तो एब्जॉर्प्शन नहीं बढ़ेगा, ठीक है, तो रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन नहीं बढ़ेगा, ठीक है। और क्यों नहीं बढ़ेगा? क्योंकि इस पे पास डेफिनेट यानी कि एक निश्चित ही नंबर में क्या है, लिमिट ही संख्या में क्या है, कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल है जो कि स्पेसिफिक इन नेचर का है, ठीक है, जो कि क्या है, एब्जॉर्प्शन करेगा, ठीक है। अब जो वो एब्जॉर्प्शन करेगा उसको एब्जॉर्ब करेगा, क-, कटायन के लिए कटायन और ऋणायन के लिए यानी कि पॉजिटिव के लिए पॉजिटिव एनायन यानी कि और कटायन के लिए कटायन कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल कार्य करेगा, ठीक है। तो उन्होंने इस बात को प्रमाण करके भी बताया था। तो यहाँ तक बातें हो चुकी थी। आइए इस बात को लैंग्वेज के माध्यम से समझ लेते हैं। The carrier theory, the carrier ion exchange, sorry, the carrier ion theory involve following steps. पहला है some carrier protein molecules are present on the outer surface of surface and functions as carrier carrier of ions, ठीक है। जो रूट का आउटर सरफेस होता है वहाँ पे क्या होते हैं, कैरियर आयंस होते हैं, ठीक है, जो फंक्शन करते हैं क्या किसके रूप में, कैरियर आयन के रूप में फंक्शन करते हैं। बहुत सारे आयंस होते हैं जो कि कैरियर आयन के रूप में फंक्शन करते, कार्य करते हैं। Carrier protein molecules combined with ion present on the outer surface and form carrier ion complex. यानी कि जो रूट के बाहर ये पॉजिटिव चार्ज है और ये कैरियर प्रोटीन है, यानी कि ये आयन है और ये क्या है, ये क्या है, ये कैरियर है, ये आयन है। अब इसके साथ ये जुड़ जाएगा और ये कैरियर आयन कॉम्प्लेक्स बना लेगा। तीसरा है the carrier ion complex move toward inner side and release ions. जो कैरियर प्रोटीन आयन कॉम्प्लेक्स बना ये मूव कर जाएगा अपने अपोजिट साइड में और क्या करेगा, अपने मूव अप, अप, अपने साइड में मूव कर लेगा, ठीक है, और वहाँ पे आयंस को रिलीज कर देगा, आयन को वहाँ पे रिलीज कर देगा, ठीक है। एक बार जो आयन को एब्जॉर्ब कर लेगा वो दोबारा से वापस आउटर सरफेस में यानी कि सॉइल में नहीं जाता है। तो वही लिखा गया, once ions are taken it cannot go to back out toward outer side. The carrier protein molecule after releasing ion return go back to outer surface for picking up fresh ions. यानी कि जो अंदर की तरफ मूव किया हुआ था कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल जो इस प्रकार से मूव कर चुका था, ये फिर से अपने ओरिजिनल पोजीशन में आ जाएगा और आयन को एब्जॉर्ब करने का काम फिर से करेगा, ठीक है।
तो ये सब जो सारी बातें थी, जो कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल था, आयन थे, वो एब्जॉर्ब हो गए, कैटायन था, ऋण आयन था, वो सारे एब्जॉर्ब हो गए, फिर रूट में छोड़ दिया गया। इस बात को प्रमाण किया था, इस बात को उन्होंने सिद्ध करके, प्रूफ करके बताया, ठीक है। तो उन्होंने क्या बताया, इन्होंने उस चीज़ को उसका प्र-, प्रमाण दिया, उस चीज़ को दो तरीके से सिद्ध करके उन्होंने बताया। उन्होंने यही बताया था, क्या बताया कि जो कैरियर प्रोटीन होते हैं वो स्पेसिफिक होते हैं और लिमिटेड होते हैं, ठीक है। यानी कि कुछ होते हैं कि जो पॉजिटिव के एब्जॉर्ब करते हैं, कुछ निगेटिव के एब्जॉर्ब करते हैं। और उन्होंने बताया कि उसकी संख्या क्या होती है, लिमिटेड होती है, उसकी संख्या निश्चित होती है। यानी कि, कि अगर सॉइल में बहुत सारे आयंस हैं, वो सारे आयंस को नहीं एब्जॉर्ब करेगा, केवल उतने ही आयन को एब्जॉर्ब करेगा जितना उसके पास कैरियर प्रोटीन होगा। जितना उसके पास कैरियर मॉलिक्यूल्स होंगे उतने को ही वो एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है। उन्होंने ये करके उन्होंने इस चीज़ को अपने एविडेंस में बताया था, ठीक है। तो वही लिखा गया सैचुरेटेड, सॉरी, सैचुरेशन इफेक्ट, यानी कि संतृप्त, यानी कि जितना उसके पास है उतने वो अपना गुजारा करेगा, जितना उसके पास कैरियर प्रोटीन है उतने की वो, उतने को ही वो एब्जॉर्ब करेगा। तो वही लिखा है the carrier protein molecule are limited in number and hence absorb limited amount of ion. Limited number का होता है इसलिए वो लिमिटेड आयंस को ही एब्जॉर्ब कर पाता है। इसी बात को दूसरे लैंग्वेज में लिखा गया है, it has been observe that the continuous increase salt concentration in soil medium do not increase the rate of salt absorption beyond certain limit because carrier protein molecules are limited in number, thus carrier protein molecules show saturation of effect या सैचुरेशन इफेक्ट। यानी कि इस लैंग्वेज से ये बताया गया कि उन्होंने ये बताया कि जो आयंस हैं उसकी संख्या अनलिमिटेड है, वो कंटिन्यूअसली उसकी संख्या बढ़ रही है, यहाँ पे हमेशा उसकी संख्या बढ़ रही है, लेकिन जो कैरियर प्रोटीन मॉलिक्यूल है वो क्या है, उसकी संख्या लिमिट है, यानी कि वो उतने ही आयन को एब्जॉर्ब करेगा जितने पास उसके कैरियर प्रोटीन होंगे, ठीक है। अगर यहाँ पे संख्या ज़्यादा है उसको ये डिपेंड नहीं करेगा कि वो बहुत सारे आयन को एब्जॉर्ब कर लेगा, वो केवल उतने को एब्जॉर्ब करेगा जितना उसके पास कैरियर प्रोटीन होगा। इस बात को इन्होंने सैचुरेशन इफेक्ट से प्रूव करके बताया था। दूसरा है स्पेसिफाई। स्पेसिफाई में क्या होता है, स्पेसिफाई में ये है कि जो पॉजिटिव के लिए हो, कैटायन के लिए वो कैटायन को एब्जॉर्ब करेगा, जो एनायन के लिए होगा वो एनायन को एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है।
अब दूसरा आता है आपका साइटोक्रोम पंप थियरी। पहला था आपका, पहला कौन सी थी आपकी, पहला थियरी थी आपकी, पहला थियरी आयन कैरियर थियरी के बारे में, ठीक है, ये मैंने बताया आपको आयन कैरियर थियरी के बारे में। दूसरा है आपका साइटोक्रोम पंप थियरी। इस थियरी जो आपका साइटोक्रोम पंप थियरी है, ठीक है, इसके बारे में समझिए था जो साइटोक्रोम कम, साइटोक्रोम पंप थियरी, ठीक है, इसको समझिए साइटोक्रोम पंप थियरी, ठीक है, साइटोक्रोम जो पंप थियरी है, ठीक है, इस थियरी को लुडन गैंड, ठीक है, ठीक है, लुडन गैंड गैंथ ने और बस्ट्रोन ने, ठीक, बस्ट्रोम ने इस थियरी को दिया था, प्रपोज्ड किया था। उन्होंने बताया कि जब रिस्पायरेशन होता है, इस बात को समझने के लिए हम एक थोड़ा सा एग्जाम्पल लेंगे आपके साथ। आप जब रिस्पिरेशन पढ़ते हैं, रिस्पिरेशन में आप ईटीएस पढ़ते हैं, इलेक्ट्रॉन Transport system, ठीक है, पढ़ते हैं, तो वहाँ पे आप A N A D P, F A D P, ये चीज़ देखने को मिलता है वहाँ पे। और साइटोक्रोम सिस्टम आप देखते हैं, वहाँ पे साइटोक्रोम सिस्टम आप देखते हैं। होता क्या उस साइटोक्रोम सिस्टम में, जो फेरस होता है, ठीक है, वो फेरिक में कन्वर्ट हो जाता है। फेरस किस में कन्वर्ट हो जाता है, फेरिक में। अब आपको पता है जो फेरस होता है उसमें टू चार्ज होता है और फेरिस में थ्री माइनस चार्ज होते हैं, ठीक है। तो होता क्या, जो साइटोक्रोम सिस्टम होता है उसमें जो क्रोम ऑक्सीडेशन होता है, साइटोक्रोम का ऑक्सीडेशन होता है, यानी कि साइटोक्रोम एंजाइम के साथ उसका ऑक्सीडेशन होता है। और यह और यहाँ पर क्या होता है, ऑक्सीडेज होता है, ऑक्सीडेज करता रहता है, जिसके द्वारा जो हाइड्रोजन है वो निकलता रहता है और जो इलेक्ट्रॉन है, हाइड्रोजन और इलेक्ट्रॉन निकलते रहते हैं, ठीक है। तो इसमें होता क्या है, थोड़ी से पहले इस बात को लैंग्वेज के माध्यम से समझ लीजिए, उसके बाद सारी बातों को हम अच्छे से आपके साथ डिस्कशन करते हैं। तो मैंने बताया कि जो आपका साइटोक्रोम पंप थियरी है, इसको लिटल ग्रंथ ने और बस्ट्रम ने दिया था। According to this theory, anion are absorbed across the membrane of root activity actively through the cytochrome pump oxidized chain and then cation are absorbed by the passive transport transport. Thus chrome pump theory is represented as below.
ठीक है, तो इस थियरी से थोड़ा सा आप लोग समझिएगा, इस बात में क्या बताई जा रही है उसको थोड़ा सा अच्छे से समझने का प्रयास करिएगा। तो मैंने बताया कि जब आप रिस्पायरेशन पढ़ते हैं उस पर ई टी एस पढ़ता है, इलेक्ट्रॉन Transport system. उस इलेक्ट्रॉन Transport system में क्या देखने को मिलता है, एन ए डी एच और एफ ए डी एच क्या होता है, वो साइटोक्रोम सिस्टम में वो चीज़ें होती हैं। उसमें होता क्या है, जो फेरस होता है यानी कि F E two positive charge, वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, F E three positive charge में, यानी कि फेरस फेरिक में कन्वर्ट हो जाता है। वही सिस्टम यहाँ पे एब्जॉर्प्शन में होता है। होता है क्या कि जो रूट होता है वो बाहर से क्या करता है, आयन को एब्जॉर्ब करता है। ये निगेटिव आयन को एब्जॉर्ब करेगा, एनायन को। जैसे ये एनायन को एब्जॉर्ब करेगा तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन और हाइड्रोजन रिलीज होगा। ये जो इलेक्ट्रॉन होगा ये फेरस से होते हुए फेरिक में, फेरस फेरिक, फेरस फेरिक में कन्वर्ट होता चला जाएगा। यानी कि फेरस से फेरिक बनेगा, फिर फेरिक से फेरस, फिर फेरस से फेरिक, ऐसी चीज़ें ये बनते हुए चली जाएगी। ठीक है, उसके बाद क्या होगा, ये आउटर सरफेस से एब्जॉर्ब होगा और सिंपली डिफ्यूजन के माध्यम से ये यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा। यहाँ से आयन एब्जॉर्ब हुआ और ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे मिल जाएगा। जो इलेक्ट्रॉन होगा ये प्लांट को एनर्जी देगा। इस एनर्जी के माध्यम से क्या होगा, आयन का एब्जॉर्प्शन हो जाएगा। ठीक है, जो आयन होंगे वो रूट के इनर साइड की तरफ बढ़ जाएगा। ठीक है, इसका मतलब हुआ क्या, जैसे ये आयन को एब्जॉर्ब किया, यहाँ से इसको इलेक्ट्रॉन के रूप में एनर्जी मिला। एनर्जी जैसे मिला ये फेरस फेरिक में, फिर फेरिस फेरक में, फेरस फेरिक में कन्वर्ट होते हुए रूट के इनर साइड में पहुंच गया ये जो इलेक्ट्रॉन था। जब यहाँ से क्या हुआ, अब वो एनर्जी क्या हुई, प्रोड्यूस्ड हो गई और एनर्जी का उपयोग करते हुए आयन एब्जॉर्ब कर लिया, आयन अंदर की तरफ चला आया। इतनी बात समझ में आई। कहाँ गया, रूट के इनर सरफेस पे, रूट के इनर पार्ट में, इनर साइड में चला आया। ठीक है, और यहाँ पे क्या हुआ, आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हाइड्रोजन भी बना था। अब ये हाइड्रोजन क्या होगा, इस हाइड्रोजन से रिएक्ट करके ये न्यूट्रल हो जाएगा और यहाँ पे एच टू ओ का फॉर्मेशन कर लेगा। ठीक है, यहाँ से क्या होगा, न्यूट्रल हो जाएगा और यहाँ से बाहर आएगा और ये एच टू ओ का फॉर्मेशन कर लेगा। तो बेसिकली बात आपको यही जानना है इस साइटोक्रोम पंप में कि ऑक्सीडाइज हो रहा है, यहाँ पे ऑक्सीडेशन हो रहा है। ठीक है, ऑक्सीडेशन हो रहा है किसके द्वारा हो रहा है, एनर्जी के द्वारा। ठीक है, एनर्जी के द्वारा क्या हुई, यहाँ पे जैसे आयन को एब्जॉर्ब किया, यहाँ पे एनर्जी प्रोड्यूस हुई इलेक्ट्रॉन के रूप में। इसके द्वारा क्या हुआ, आयन एब्जॉर्ब हो गया। आयन जैसे ही एब्जॉर्ब हुआ तो क्या हुआ, जो एनायन थे एनायन एब्जॉर्ब हुआ, ठीक है। जब एन आयन एब्जॉर्ब हुआ यानी कि पॉजिटिव चार्ज वाला आयन एब्जॉर्ब हुआ तो क्या हुआ, उसमें उसको बैलेंस करने के लिए, उसको बैलेंस के लिए स्वतः ये इलेक्ट्रॉन जो था आगे की तरफ अपने आप से क्या हुआ, वो सिंपली डिफ्यूजन के माध्यम से चला आया। हुआ क्या, फिर समझ लिए, जैसे ये इसको एब्जॉर्ब किया, ठीक है, आयन को। अब हुआ क्या, यहाँ से इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस हुआ, इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस हुआ तो आप देख रहे हैं फेरस से फेरस में कन्वर्ट, फेरस फेरिक फेरस फेरस होते हुए कि जो आयन था आराम से वो क्या हुआ, रूट के इनर सरफेस पे चला गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हुआ क्या, जो हाइड्रोजन था अब इससे क्या हुआ, जो इलेक्ट्रॉन था इससे हाइड्रोजनेज रिएक्शन कर लिया। रिएक्शन करने के बाद देखा कि यहाँ पे ऑक्सीजन का एच टू ओ का फॉर्मेशन होगा। एच टू ओ कैसे बना, बाहर से ऑक्सीजन चला आया। अब यहाँ पे देखिए आपके सिंपली डिफ्यूजन के माध्यम से जो आयन था वो आराम से वाटर रूट के इनर सरफेस में चला आया। तो ये क्या होती है, इसमें कोई ऊर्जा की खर्च नहीं होती, बिना ऊर्जा देखिए आप थोड़ी सी एनर्जी खर्च हुई और सिंपली डिफ्यूजन के माध्यम से वाटर के डिफ्यूजन के माध्यम से स्वतः जो आयन थे वो अंदर की तरफ मूव करता हुआ चला आया। इस बात को आप लोग एक दूसरे ग्राफ से भी समझ लेते हैं सकते हैं। जैसे ये हुआ क्या, ये आयन है रूट के आउटर सरफेस, ये साइटोक्रोम पंप के द्वारा इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस हुआ और इसके द्वारा ये इनर साइड यानी कि अंदर की तरफ इलेक्ट्रॉन बढ़ गया। और ये क्या था, यहाँ पे कैटायन था, सॉरी एनायन थे, एनायन तक आयन एनायन का एब्जॉर्प्शन हो गया और ये पॉजिटिव चार्ज का नेगेटिव चार्ज का जो आयन था वो सिंपली डिफ्यूजन के माध्यम से passive transport system के द्वारा वो अंदर वाटर के द्वारा यानी कि वो अंदर की तरफ मूव करता हुआ चला आया। तो ये पूरा है आपका क्या, passive minerals sorry active minerals ion absorption के बारे में। नेक्स्ट लेक्चर में आपको हम लोग बताएंगे Mineral Nutrition के बारे में, या आप कह सकते हैं कि मिनरल न्यूट्रिएंट के बारे में नेक्स्ट लेक्चर आपके साथ हम लोग डिस्कशन करेंगे। अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चन हो, आप कमेंट बॉक्स में अपने डाउट, क्वेरीज, क्वेश्चन को बता सकते हैं। और इसके अलावा भी अगर आपके क्वेरीज बनते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप के थ्रू आप अपने क्वेरीज क्वेश्चन का क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम में ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और अगर वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए, चैनल में पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको डेली डेली नोटिफिकेशन से मिलते रहे और आपके बीएससी सेमेस्टर की तैयारी अच्छे से हो सके, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में नए टॉपिक के साथ, जिसमें हम आपके साथ डिस्कशन करेंगे मिनरल न्यूट्रिएंट के बारे में। स्टूडेंट, कुछ प्रॉब्लम की वजह से आपकी रिकॉर्डिंग नहीं हो पा रही थी। रिकॉर्डिंग क्यों नहीं हो पा रही थी? क्योंकि माइक का थोड़ा सा इशू था, इस कारण आपकी रिकॉर्डिंग नहीं हो पा रही थी। अब आपके रेगुलर क्लास आएगी, आपको एक भी दिन गैप देखने को नहीं मिलेगी। हो सकता है कि क्लास थोड़ी सी लेट हो, लेकिन क्लास आपको पर डे देखने को मिलेगी। क्लासेस रिकॉर्ड नहीं हो पा रही थी क्योंकि इसमें थोड़ा सा इशू था, जो कि मैंने आपके साथ डिस्कशन कर दिया, ठीक है। माइक का इशू था जो मैंने बताया। अब आपकी जो क्लासेस होगी वो रेगुलरली चलेगी।